नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में जो Time and Work के हमने पिछले पाँच पार्ट्स या पाँच वीडियो देख लिए जिसके अंदर हमने पचास क्वेश्चंस कर लिए, आज उस सीरीज को आगे बढ़ाते हैं। और आज की इस छठी वीडियो में पार्ट सिक्स में हम जो करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन से लेकर क्वेश्चन नंबर सिक्सटी। देखिए ये जो Class Notes हैं, आप जाएंगे दुकान के अंदर तो Rakesh Yadav सर के जो Class Notes हैं वो नए वाले आपको मिलेंगे। तो मैंने इसके अंदर नए और हिंद पुराने वाले दोनों को ही इंक्लूड किया है। मतलब जो पुराने जो क्वेश्चन, जो पुराने Class Notes हुआ करते थे उसके तो क्वेश्चन हैं ही हैं ही, साथ ही साथ नए के भी क्वेश्चन मैंने इसके अंदर ऐड किए हैं, ताकि आप लोगों को ऐसा ना लगे कि यार नए वाले आपको नहीं मिल रहे हैं। वो भी आपको इस वीडियो के अंदर या इस जो सीरीज चल रही है Time and Work की, या फिर जो भी आने वाली आपके सामने होगी Rakesh Yadav सर के जो Class Notes हैं अर्थमेटिक के, उसमें सारे क्वेश्चंस आपको यहाँ पर कराए जाएंगे। तो ठीक है, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे। क्लियर? तो बस आगे चलते हैं, स्टार्ट करते हैं अपनी आज की इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन। आपके सामने जो क्वेश्चन है वो इंग्लिश में भी है, हिंदी में मैं आप लोगों को डिटेक्ट करवा दूंगा कि भाई हाँ हिंदी में इसका क्या मतलब है। अब मैं हिंदी में इसलिए नहीं ला पाया क्योंकि यार देखो रिसोर्सेज कम होते हैं, पहले तो इसको हिंदी में टाइप करना या फिर मेरे पास एक अलग से मुझे हिंदी में बुक लेनी पड़ती, इंग्लिश में तो मैंने ले ही रखी है Class Notes की, एक हिंदी में अलग लेनी पड़ती, तो इतना ज़्यादा खर्चा अभी ना करते हुए, भाई इतना नहीं है मेरे पास, इतने ज़्यादा <laughs> पैसे ना लगाऊं, सोचा कि यार इंग्लिश में आप लोगों को करा देता हूँ, बाकी हिंदी में तो मैं आप लोगों को इसको ट्रांसलेट करा ही दूंगा, आपको आसानी होगी समझने के अंदर कि हाँ क्वेश्चन क्या कह रहा है, वो आप लोगों को आसानी से मैं बता भी दूंगा। और वैसे भी अगर आप SSC की तैयारी कर रहे हैं तो इतनी उम्मीद तो मैं आप लोगों से करता ही हूँ कि आपको इंग्लिश तो आती ही होगी, क्योंकि उसमें इंग्लिश का तो एक पार्ट आता है ना, ऐसा नहीं है कि इंग्लिश का पार्ट ही नहीं आता। बच्चा जो होता है वो SSC की तैयारी करे तो उसको तो इंग्लिश वैसे ही करनी पड़ जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना फिफ्टी फर्स्ट क्वेश्चन और इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पर दिया गया है a man and a boy can do a work together in twenty four days. इस लाइन तक अगर मैं आप लोगों को हिंदी में बताऊं तो एक आदमी और एक बच्चा दोनों मिलकर कोई काम जो है वो चौबीस दिन में करते हैं। तो मैं यहाँ लिख लेता हूं कि एक आदमी यानी एक मैन प्लस एक बॉय बी, ठीक है, कोई काम कितने दिन में करते हैं, ट्वेंटी फोर डेज में, ट्वेंटी फोर डेज में। क्लियर हुआ? ये जो पहली लाइन बोली गई है मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे लिख दी है। अब आगे बोला गया if in last six days only man do this work then the work completes in twenty six days. यहां तक अगर मैं आप लोगों को बताऊं, कहता है अगर आखिर के छह दिन, आखिर के छह दिन आदमी काम करे, आखिर के छह दिन आदमी काम करे The the work complete in 26 days, तो काम कंप्लीट कितना हो जाएगा, 26 दिन में काम कंप्लीट हो जाएगा। If in last six days only man do this work, यानी आखिरी के 6 दिन अगर अकेला काम करें, ओनली मैन अकेला काम करे आदमी, तो ये काम जो है वो 26 दिन में खत्म होगा। इसका मतलब ये हुआ कि काम तो 26 दिन तक चला, काम तो 26 दिन तक चला भाई, ठीक है। इस 26 दिन में से ये जो 6 दिन है, यानी कि 20 जमा 6, ये जो 6 दिन है, इस दिन जो है अकेला सिर्फ और सिर्फ बी ने ही काम किया। और ये जो 20 दिन है ये यहाँ पर किसने काम किया, दोनों भाई मैन प्लस बी ने काम किया। क्लियर हुआ आपको, बात समझ में आई यहाँ पर, क्लियर। तो इसको हम क्या करेंगे, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि वर्क कैसे निकालते हैं, वर्क कैसे निकालते हैं, वर्क निकालते हैं भाई जो टाइम आपके सामने दिया है उसको आप एफिशिएंसी से मल्टीप्लाई कर दीजिए। भाई जितने टाइम में जितनी एफिशिएंसी से काम किया गया वो टोटल वर्क निकल के आपके सामने आ जाएगा। तो ये काम करते हैं ना, ये मैन और बी हम लिख लेते हैं यहाँ पर एम प्लस बी। मान लेते हैं इसकी एम की एफिशिएंसी एम है, बी की एफिशिएंसी बी है, और टाइम कितना लगा इनको 24 डेज। ये आपके सामने क्या निकल कर आ गया, ये आपके सामने निकल कर आ गया टोटल वर्क, ये आपके सामने निकल कर आ गया टोटल वर्क। अब इसके सामने टोटल वर्क एक और लिख लेते हैं, वो कहां से लिखेंगे, वो यहां से लिखेंगे कि भाई 20 दिन तक, 20 दिन तक मैन प्लस बी यानी बॉय ने काम किया, प्लस 6 दिन तक अकेले बी ने काम किया। क्लियर हुआ? तो ये भी आपके सामने जो है वर्क, टोटल वर्क निकल कर आ गया। इसकी एक ट्रिक भी है, वो भी आप लोगों को समझाऊंगा, बट एक बार थोड़ा फिलहाल इस तरीके से हम समझते हैं, ट्रिक को भी मैं आप लोगों को करवा दूंगा। तो यहां पर देखिए, अब यहां पर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 24m plus 24b is equal to, यहां पर हम करेंगे 20m plus 20b plus 6b। Clear हुआ? अब जो चीज घटने, अरे यहाँ पर 24 आएगा, जो चीज जिसमें से माइनस होने वाली है, जिसमें से ऐड होने वाली है, वो हम कर देते हैं। तो इस 20b और 6b को हम ऐड कर देते हैं, ये बनेगा आपके सामने 26। अरे यार ये गड़बड़ हो गई ना, यहाँ पर मैन आएगा, मैन आएगा भैया, मैन है, मैन है, मैन है, मुझसे गड़बड़ हो गई। यहाँ पर आपके सामने बी आएगा, क्लियर, यहाँ पर बी आएगा, ये आपके सामने मैन हो जाएगा, ये मैन हो जाएगा, ये जैसे आप लोगों के सामने बोला गया है ना मैन मैन, तो ये हो जाएगा आपके सामने 26m प्लस 20b। अब यहाँ पर आपके सामने लिखा हुआ है 24m प्लस 24b। तो अब देख लीजिए जो जिससे घट रहा है उसको इधर ले जाते हैं, तो ये जो है 20 यहाँ पर ले आते हैं तो यहाँ बचेगा 4b, ये 24 यहाँ पे ले आते हैं तो यहाँ बचेगा आपके सामने 22 M. Clear हुआ? तो इसे हम घटाएंगे तो यहाँ बचेगा टू, मतलब काटेंगे घटाएंगे क्या, तो एम बाय बी आपके सामने निकल कर आएगा टू रेशियो वन। ये एफिशिएंसी की रेशियो आ गई, ये आ गई आपके सामने एफिशिएंसी की रेशियो। क्लियर हुआ? तो अब बोला गया है find in how many days, अच्छा यहाँ पर इसने बोला ही नहीं है किसने क्या कंप्लीट किया, तो हम निकाल लेते हैं ना। अगर बॉय का पूछता तो बॉय का हम निकाल लेते, अगर मैन का पूछता तो मैन का हम निकाल लेते। तो हम निकाल लेते हैं एक बार टोटल वर्क कितना है। तो मैन और देखिए मैन की एफिशिएंसी आपको पता चली टू है, बी की एफिशिएंसी आपको पता चली वन है, तो यहाँ पुट कर लेते हैं ना, यहाँ वन, यहाँ टू रख लेते हैं, बी की एफिशिएंसी वन रख लेते हैं, यानी ये हो गया आपके सामने थ्री, यानी थ्री इंटू में ट्वेंटी फोर, यानी कि आपके सामने आ गया सेवेंटी टू। तो अब पूछा जिससे वैसे कर देते हैं, अगर वो बॉय की पूछता भाई एक लड़का, जो लड़का है वो कितने दिन में कंप्लीट कर देगा, तो सेवेंटी टू divide बाय वन यानी सेवेंटी टू डेज लग जाएंगे। क्लियर हुआ? अगर वो मैन की पूछता, भाई इस मैन की पूछता तो क्या था, सेवेंटी टू divide बाय टू, तो आपके सामने कितना आ जाएगा, तीन छः छत्तीस दिन आ जाएंगे आपके सामने। क्लियर हुआ? तो ये हो गया आपके सामने क्वेश्चन करने का तरीका। अब आगे चलते हैं अपने फिफ्टी सेकेंड क्वेश्चन पे, यानी बावनवें क्वेश्चन पे हम आते हैं। क्वेश्चन काफी अच्छा है, इसमें आपको हिंदी में भी देखने को मिल जाएगा। देखिए जहां मुझे मिला ना, कभी मुझे हिंदी का कंटेंट मिल गया, मैंने आप लोगों के सामने वहां हिंदी भी लगा दी, जहां इंग्लिश का मिला मैंने इंग्लिश भी लगा दी। आपको ज़्यादा से ज़्यादा सहूलियत देने की मैंने कोशिश की है। अब यहाँ पर हम करते हैं, a man, one man plus three women plus four children do a work in ninety six hour, while two men plus eight children can do the complete the work same, uh, complete the same work in <coughs> sorry in 80 hours, and two men plus three women can complete the same work in 120 hours. Find in how much time will 10 men plus 5 women complete the work. Hindi में आप लोगों के सामने लिखा है कि एक आदमी, तीन औरतें, चार बच्चे किसी काम को छियानवे घंटे में करते हैं, जबकि दो आदमी आठ बच्चे उसी काम को अस्सी घंटे में करते हैं, और दो औरत, दो आदमी तीन औरत उसी काम को एक सौ बीस घंटे में करते हैं। तो ज्ञात करिए कि दस आदमी पांच औरतें जो हैं इस काम को कितने समय में करेंगे। क्लियर? तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें क्या करना है, जो स्टेटमेंट दी गई है ना, एक बार तो हम वहां लिख लेते हैं कि एक आदमी है, तीन औरतें हैं, चार बच्चे हैं। क्लियर? कितनी देर में काम करते हैं भैया? काम करते हैं 96 आवर्स में, 96 आवर्स में। आगे जो स्टेटमेंट दी गई है वो और हम लिख लेते हैं कि दो आदमी हैं, आठ बच्चे हैं, कितनी देर में काम कंप्लीट करते हैं भैया? अस्सी घंटे में काम कंप्लीट करते हैं, अस्सी घंटे में काम कंप्लीट करते हैं। फिर आगे क्या बोला गया? आगे बोला गया कि दो आदमी हैं, तीन औरतें हैं, किसी काम को कितनी देर में, यानी उसी काम को कितनी देर में कंप्लीट करते हैं, 120 घंटे में कंप्लीट करते हैं। क्लियर हुआ? तो अब यहाँ क्या करेंगे, अब आगे क्या करना है, अब इनकी आपको लेनी है एलसीएम, इनका आपको लेना है एलसीएम। तो हम इनका ले लेंगे एलसीएम। भाई टोटल वर्क हम निकाल लेते हैं, भाई टोटल वर्क हम निकाल लेते हैं। टोटल वर्क तो ऐसे निकालते हैं ना, अभी आप सोचो कि सर ये टोटल वर्क कैसे कैसे निकलता है एलसीएम से, तो पिछली जो वीडियोस आपके सामने पांच दी गई ना, उसमें मैंने आप लोगों को अच्छे से समझाया, तो आप उसमें जाके देखिएगा। तो अब हम यहाँ पर टोटल वर्क निकालना है, यानी कि एलसीएम निकालना है। एलसीएम किसका निकालना है भाई, 96 का निकालना है, 80 का निकालना है, 120 का निकालना है। एलसीएम हमें इसका निकालना है। तो एलसीएम आप लोगों के सामने मैं यहाँ निकाल के दिखा देता हूँ, जिसको नहीं आता तो ऐसे समझ लीजिए। जा बाकी हम एलसीएम की वीडियोस पे जाएंगे तो वहाँ पर हम इसको डिस्कस कर लेंगे। तो ये 8 पे जाएगा, यहाँ 10 आएगा, यहाँ 12 आएगा, यहाँ कितना आएगा 1 और यहाँ 5 आ जाएगा। क्लियर 15। ये फिर 2 पे जाएगा, यहाँ क्या आएगा 5 आएगा, यहाँ 6 आएगा, यहाँ 15 का 15 आ जाएगा। ये फिर 3 पे जाएगा भैया, ये 5 आएगा, यहाँ 6 का 6 रह जाएगा, आ, नहीं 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 यहाँ 2 आ जाएगा, 2 आ जाएगा, आप बता ही नहीं रहे मेरे को, ठीक है। ये 5 आ जाएगा। अब आगे चलते हैं, ये 5 पे जाएगा, यहाँ 1 आ जाएगा, यहाँ 2 रह जाएगा और यहाँ 1 रह जाएगा। अब इनकी मल्टीप्लाई कर लेते हैं, आठ दूनी सोलह, सोलह तीन अड़तालीस। अब अड़तालीस को 5 से मल्टीप्लाई कराने से बेटर है 5 और 2 की मल्टीप्लाई कर लो, कितनी हो जाएगी 10। यहाँ कितना आया था 48, तो 48 गुना में 10 यानी आठ सौ, चार सौ अस्सी। तो यहाँ आ जाएगा आपके सामने 480। क्लियर हुआ? अब यहाँ आ जाओ, अब यहाँ इनकी एफिशिएंसी निकाल लेते हैं हम हमारा। तो 480 डिवाइड बाय में 96, 16 पे कर दो, सोलह छिका छियानवे, सोलह तिया अड़तालीस, फिर यहाँ पर ये जाएगा, ये इसको काटेगा तो 5। तो इनकी जो टोटल एफिशिएंसी निकल कर आई कितनी आई 5। भाई एक आदमी 3 औरतें 4 बच्चों की जो एफिशिएंसी निकल कर कितनी आई 5 निकल कर आई। अब इनकी निकाल लेते हैं, यानी 480 डिवाइड बाय में 80, 0 से 0 कटेगा, आठ छिका अड़तालीस हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा आपके सामने 6। तो 2 आदमी और 8 बच्चों की एफिशिएंसी कितनी निकल कर आई आपके सामने 6 निकल कर आई। यहाँ पर हम निकाल लेते हैं, यहाँ पर आएगा सामने 480 डिवाइड बाय में 120, 0 से 0 कट हो जाएगा, बारह चौका अड़तालीस होता है, तो इनकी एफिशिएंसी आपके सामने आ जाएगी 4। क्लियर। अब हम यहाँ पर एक जरा इस इक्वेशन पे ध्यान देने वाली बात आती है भाई, इस इक्वेशन पे ध्यान क्या दे रहे हैं तो जरा यहाँ गौर फरमाइएगा कि 2 आदमी चार 8 बच्चे, इनकी एफिशिएंसी कितनी 6। अगर मैं एक आदमी कर दूं प्लस 4 बच्चे कर दूं, इनको हाफ कर दिया ना मैंने, इनका हाफ कर दिया नहीं कर दिया, 2 का 1 कर दिया, 8 का 4 कर दिया, तो यहाँ क्या हो जाएगा ऑब्वियसली 3 हो जाएगा ना। तो मैं यहाँ पर यह भी तो लिख सकता हूँ ना कि एक आदमी 4 बच्चे, इनकी एफिशिएंसी कितनी 3, 2 कॉमन निकाल लिया मैंने, ऐसा समझ लो ना, दो कॉमन निकाल दिया मैंने इनका, क्लियर। अब सर ये क्यों किया, ऐसा क्यों किया आपने? ऐसा इसलिए किया my dear student, यहां देखो one man four children, one man four children, ये जो इक्वेशन है मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं ना, one man plus four children plus three women is equal to five. भाई इसकी जगह पर मैं पांच वो तीन लिखूं, कोई गड़बड़ तो नहीं? कोई गड़बड़ नहीं भाई, क्योंकि वो तो लिखा है ना, हमने यहां से ये चीज निकाल ली। अरे भैया यहाँ से निकाली कि नहीं निकाली? देखो बोल ही नहीं रहे हो, आवाज ही नहीं आ रही तुम्हारी तो, क्लियर। तो यहाँ पर आते हैं three women is equal to पाँच, ये तीन यहाँ चला जाएगा भैया, तीन यहाँ चला जाएगा तो तीन औरत is equal to पाँच में से तीन गया। अब वो मैं नहीं लिखूंगा ना, सीधा दो लिखूंगा, women is equal to two by three, women is equal to three two by three. भाई वुमेन की आपके सामने एफिशिएंसी आ गई, वुमेन की आपके सामने क्या आ गई, एफिशिएंसी आ गई। अब वुमेन को यहाँ पुट कर दो भाई, यहाँ क्या लिखा है, two man plus three women is equal to कितना दिया है, चार दिया है। वुमेन आपके सामने दी गई है टू बाई थ्री है, तो two M plus three into में टू बाई थ्री, थ्री से थ्री कट हो जाएगा, आपके सामने फोर दिया गया है, ये टू यहाँ पर जाके इसमें से माइनस हो जाएगा, यहाँ टू बच जाएगा, is equal to two man बच जाएगा। कुछ ज़्यादा फास्ट तो नहीं हो गया ना मैं, मुझे तो नहीं लगता मैं फास्ट हो गया हूँ। इसे टू से टू कट जाएगा तो एम की एफिशिएंसी कितनी आ गई, एक आ गई। क्लियर हुआ, एम की एफिशिएंसी आ गई, वुमेन की एफिशिएंसी आ गई। भैया चिल्ड्रन की भी एफिशिएंसी निकाल सकते हो, नहीं निकाल सकते हो? चिल्ड्रन की एफिशिएंसी कैसे निकालोगे भैया, मैन की जगह इसकी जगह एक रख लो, ठीक है, इसकी जगह क्या रख लोगे, एक रख लोगे, इसकी जगह एक रख लोगे। तो मैं यहाँ निकाल रहा हूँ, अरे कहाँ जगह बची, यहाँ निकाल लेते हैं। तो एक इंटू में, अरे एक एक एम है प्लस चार सी है इज इक्वल टू थ्री है, इसकी जगह एक रखेंगे तो एक से एक मल्टीप्लाई क्या करेंगे तो क्या बनेगा, दो बनेगा या एक बनेगा, ऑब्वियसली एक बनेगा। एक प्लस में four C is equal to three, ये एक इसमें से जाके माइनस हो जाएगा, तो यानी माइनस होके कितना बनेगा, दो बनेगा। तो four C is equal to two, C is equal to two by four, एक बटे दो। क्लियर, सी की एफिशिएंसी आ गई, चिल्ड्रन की एफिशिएंसी आ गई, मैन की एफिशिएंसी आ गई, वुमेन की एफिशिएंसी आ गई। चाहते क्या हो, चाहते हम ये हैं कि देखिए दस आदमी और पांच औरतों से काम करवाना है, तो चिल्ड्रन के तो हमने ऐसे निकाल दी, कोई ना, काम तो आया ना, समझ में तो आया ना कैसे निकाली है। तो दस आदमी और पांच औरतें हैं, दस आदमी और पांच औरतें हैं, तो दस आदमी चाहिए भैया, दस आदमी, दस आदमी, टोटल वर्क आपको पता है, ये रहा टोटल वर्क, ये रहा टोटल वर्क। दस आदमी कर लेते हैं, एक की एक एफिशिएंसी दस की कितनी हो जाएगी, ऑब्वियसली दस हो जाएगी, दस की दस हो जाएगी, ठीक है। पांच औरतें हैं, पांच औरतें हैं तो पांच औरतें हैं तो इस डब्ल्यू की जगह क्या रख लो, दो बटे तीन रख लो, वो दो बटे तीन गुना पाँच यानी कि कितना हो जाएगा, दस बटे तीन प्लस में प्लस में दस बटे तीन। भाई यहाँ पर क्या करना है आपको, ऐड करना है, तो चालीस बटे तीन।
क्लियर हो गया, चालीस बटे तीन आ गया। अब पूछा गया इस काम को कितने दिन में, कितनी देर में कर देंगे ये सब मिलके, तो करना क्या है, अरे सिंपल सी बात है, चार सौ अस्सी बटे चालीस, इसके बटे का जो तीन है वो ऊपर चला जाएगा घूम के, ये यहाँ पर आ जाएगा, इसको इससे हम मल्टीप्लाई कर देंगे, चार एक कम चार, चार दूनी आठ, बारह, यानी कि छत्तीस। मुबारक हो, क्वेश्चन हो गया। क्लियर हुआ आपके सामने। ये था क्वेश्चन करने का तरीका, इस तरीके से ही आपको किताब के अंदर समझाया हुआ मिलेगा। इतना बड़ा तामझाम मैंने आप लोगों को इसी जगह पे समझा दिया। I hope so ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने तीसरे क्वेश्चन पे। क्लियर हुआ। अब देखिए किसी को फास्ट लग रहा है, किसी को समझ नहीं आया, सर दोबारा से समझाओ ऑनलाइन का, या फिर आप जो भी वीडियो ये रिकॉर्डेड देख रहे हैं तो इसका सबसे बड़ा फायदा क्या है, आप पीछे जाइए, मतलब बैक तो कर सकते हैं, मुझसे आप हज़ार बार बुलवा लीजिए, मैं कौन से पैसे ले रहा हूँ आपसे बुलवाने के, तो आप पीछे जाके कितनी बार भी मुझे रिपीट करवाइए करवाइए करवाइए, एटलीस्ट आप लोगों को समझ में आ जाएगा। अब आते हैं हमारे तिरपनवें क्वेश्चन पे। बोला गया A plus B can complete a work in twelve days, A alone works for eight days, B complete the remaining work in twenty days by doing alone. भाई अकेले अकेले काम किया इन सब ने। In how much time B alone does the complete work. भाई यहाँ पर क्या बोला गया, ए और बी किसी काम को बारह दिन में कर देते हैं, बारह दिन में कर देते हैं। भाई अब क्या हुआ, ए ने अकेले आठ दिन काम किया, ठीक है, बी ने अकेले कितने दिन काम किया, बीस दिन काम किया किया तो इन दोनों का मिलाकर काम जो है वो कंप्लीट हो जाता है, वो कंप्लीट हो जाता है। अब इस कंडीशन पे अगर ए अकेले आठ दिन काम करे, फिर उसके बाद बी अकेले बीस दिन काम करे, कंटिन्यूटी में मतलब ऐसा नहीं है कि दोनों ने भाई आठ दिन प्लस बीस दिन, भाई इन दोनों ने एक साथ काम नहीं किया, अलग अलग काम किया। पहले इसने काम किया ए ने, फिर ये रुक गया, फिर इसके बाद कौन आ गया, बी आ गया। क्लियर हुआ। तो अब यहाँ पर आते हैं, इसको इस तरीके से समझाते हैं। ये टोटल वर्क कैसे निकलेगा, टोटल वर्क आपके सामने निकलेगा, टोटल वर्क आपको निकालना है तो टाइम, टाइम इनटू में, टाइम इनटू में एफिशिएंसी की हम मल्टीप्लाई करवा देते हैं, जो एक बेसिक सा फॉर्मूला होता है। तो ये आपके सामने इनकी एफिशिएंसी मान लेते हैं, ए और बी की ए ही एफिशिएंसी मान लेते हैं, बी की बी एफिशिएंसी मान लेते हैं। टाइम आपके सामने दिया ही है, तो यानी ए प्लस बी इंटू में ट्वेल्व कर देता हूँ, और ये आपके सामने टोटल वर्क निकल कर आ गया, ये आपके सामने टोटल वर्क निकल कर आ गया। दूसरा टोटल वर्क कहाँ से निकल कर आएगा, वो यहाँ से निकल कर आएगा। ए को हम मल्टीप्लाई करवा देंगे आठ से तो एट ए, प्लस में बी को मल्टीप्लाई करवा देंगे बीस से तो बीस बी। तो ये भी तो आपके सामने दूसरा टोटल वर्क निकल गया है। वर्क तो सेम ही है ना, इस इन क्वेश्चंस में वर्क तो सेम ही होता है। अब यहाँ पर हम करेंगे तो यहाँ पर आएगा आपके सामने twelve A plus twelve B is equal to ten A plus twenty B. जो जिसमें से घटे उसमें से घटा दो। ये ए यहाँ लेकर आ जाओ, बारह में से आठ गए, चार ए, ये जो आपके सामने दिख रहा है ना बारह, ये यहाँ लेकर आ जाओ, तो यहाँ पर बीस में से बारह गए तो कितना बचेगा आठ बी। क्लियर, चार एक कम चार, चार दूनी आठ। अब ए बाय बी निकल कर आएगा आपके सामने दो बटे एक। ये आपके सामने आ गई इनकी एफिशिएंसी। अब जो पूछा है वो निकाल दो। पूछा है in how much time B alone does the complete work. भाई बी अकेला कितना, अ, कितने दिन में काम खत्म कर देगा। पहले तो हम टोटल वर्क निकाल लेते हैं, टोटल वर्क निकाल लेते हैं। टोटल वर्क क्या निकालेंगे भाई, एफिशिएंसी इनटू में टाइम था ना, एफिशिएंसी हमारे सामने निकल कर आई टू और वन है। इस ए की जगह, इस ए की जगह टू रख दो, प्लस बी की जगह वन रख दो, मल्टीप्लाई कर दो बारह से, तो यानी तीन गुना बारह कितना निकल कर आया, थर्टी सिक्स, छत्तीस हो गया, छत्तीस हो गया, तो छत्तीस हो गया। अब पूछा है बी कितने दिन में कर देगा, अरे बी की एफिशिएंसी तो वन है ना, तो छत्तीस बटे ए कितना आया, अरे बड़ा आसान सा, छत्तीस ही तो आएगा। अगर ए का पूछता तो कितना आता, छत्तीस बटे दो कितना आया, अरे अट्ठारह आ जाता। क्लियर हुआ? तो ये हो गया आपके सामने question. Clear, I hope so ये चीजें आपको समझ में आ रही होंगी। कमेंट सेक्शन ओपन रहता है, कमेंट कर देना कि सर यहाँ ये समझ नहीं आया, इसको कराने का कोई दूसरा तरीका हो तो वो बताना, वो भी मैं आप लोगों को अगली जो वीडियो आएगी ना सेवन्थ, उसमें मैं आप लोगों को कराऊंगा। क्लियर? बहुत कम कम क्वेश्चन ले रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि ज़्यादा क्वेश्चन लो फिर एक बर्डन सा फील होने लग जाता है बच्चे को, अरे सर इतने सारे क्वेश्चन कैसे, सिर्फ दस क्वेश्चन हैं, आधे घंटे चालीस मिनट का खेल रहता है, उसमें आप लोगों को समझ में आ जाता है। लिखना लुखना कुछ नहीं होता, समझने का होता है खाली। आपके पास Class Notes रखे होंगे उसमें से समझ लोगे, अरे ये तो बिल्कुल आसान। क्या होता है ना कि कभी कभी Class Notes में भी समझ नहीं आ रहे होते, जब हम एडवांस में चलेंगे वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आएंगी कि उसको मतलब लिखने का क्या मतलब था। खैर इतनी भविष्य की बातें ना करते हुए आज वर्तमान में जीते हैं और क्वेश्चन नंबर चौवन को करते हैं। बोला गया है three man four children can complete a work in sixteen days, four man three children can complete the same work in twelve days, then find seven man seven women can complete the work in how many days. Clear हुआ? तो इसको ऐसे करते हैं, देखो करने के भी काफी तरीके हैं, जैसे मैंने आप लोगों को कराया ना पिछला क्वेश्चन, पिछला क्वेश्चन कौन सा, अरे आ जाओ आ जाओ बच्चे आ जाओ, ये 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 यही था क्या, अरे सॉरी, अरे क्या हो रहा है, कहाँ चल रहे हैं हम, बावनवा क्वेश्चन है क्या, हाँ ये इस तरीके से भी कर सकते हो, इससे एफिशिएंसी निकाल कर टोटल ये ऐसे भी कर सकते हो। एक दूसरा तरीका है उसको भी हम आजमा लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। दूसरा तरीका क्या है, देखिए तीन आदमी है, चार औरतें हैं, ठीक है, कितने दिन में कर देते हैं? सोलह दिन में वो काम खत्म कर देते हैं, ठीक है। फिर आगे क्या बोला, चार आदमी हैं, तीन औरतें हैं, कितने दिन में कर देते हैं काम खत्म? बारह दिन में काम खत्म कर देते हैं। पूछा क्या है? पूछा ये है कि भाई सात आदमी और सात औरतें मिलकर कितने दिन में वो काम खत्म कर पाएंगे, ठीक है। ये दो आपके सामने इक्वेशन दे दी उसने, क्लियर। इसी से हमें खेलना है, इसी से हमें क्वेश्चन करना है, क्लियर। अब आगे चलते हैं, इसको करते हैं। तो ये भाई साहब इनकी एफिशिएंसी यही मान लेते हैं और इसको सोलह को इनसे मल्टीप्लाई करवा देते हैं। मतलब देखो three M plus four children into में सिक्सटीन, जैसे मैं अभी तक किया भाई टोटल वर्क आ गया ना। फिर four man three women, children बोल गया था ना पिछले क्वेश्चन, पिछली बार, ऐसा नहीं है। तो यहाँ पर आ गया, हम बारह से मल्टीप्लाई करवा देंगे। एक बार जरा क्वेश्चन को हम इनको इक्वेशन को सोल्व करें तो सोलह तिया अड़तालीस, अड़तालीस एम, सोलह चौक चौंसठ डब्लू, ठीक है, चौंसठ डब्लू इज इक्वल टू बारह चौक अड़तालीस एम प्लस यहाँ पे क्या आएगा बारह तिया छत्तीस डब्लू, तो अड़तालीस अड़तालीस कट जाएगा, ये तो यहाँ आएगा, ये तो जीरो बन जाएगा, ये कैंसिल। अब यहाँ ये ले आओ, ठीक है, यहाँ ये ले आओ, तो चौंसठ डब्लू माइनस का thirty six W is equal to यहाँ क्या बचा, अरे यहाँ पर अंडा बचा ना, यहाँ जीरो बचा यहाँ पे, तो यहाँ पर हमने किया तो यहाँ अट्ठाईस W is equal to zero, यानी कि डब्लू की क्या औकात है, <laughs> डब्लू की जीरो है, ठीक है, वुमेन की नहीं बोल रहा हूँ भाई साहब, मैं डब्लू की बोल रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पर वुमेन क्या, डब्लू क्या है, जीरो है यहाँ पर। तो यानी कि एक तरीके से ये जो इक्वेशन है, ये जो इक्वेशन है फोर डब्लू, यहाँ पर मैं जीरो लिख सकता हूँ, ऑब्वियसली लिख सकता हूँ ना मैं, यहाँ पे जीरो लिख सकता हूँ। तो टोटल वर्क क्या आएगा भाई, three M plus four W, ये डब्लू क्या है, जीरो लिख दिया मैंने, इंटू में सोलह कर देता हूँ, इंटू में सोलह क्यों कर देता हूँ भाई, मेरे को टोटल वर्क चाहिए ना, तो अड़तालीस, सोलह तिया अड़तालीस, अड़तालीस एम वर्क आ गया आपके सामने, अड़तालीस एम वर्क आ गया आपके सामने, total work, total unit of work कितना निकल के आपके सामने आया, forty eight M, forty eight M. अब पूछा क्या है भाई, पूछा इसने है seven man plus seven women कितने दिन में खत्म कर देंगे काम को, भाई ये डब्लू की, डब्लू की वैल्यू क्या निकल कर आई, जीरो, तो सेवन इंटू में जीरो, जीरो बन गया यहाँ पर, तो बचा क्या आपके सामने सेवन एम, तो सेवन एम को हम इससे क्या कर देंगे, divide कर देंगे, divide by seven M, M से एम कट गया, अड़तालीस बट्टे सात, फोर्टी एट बाय सेवन आपके सामने इसका आंसर होगा इस क्वेश्चन का। क्लियर हुआ, बहुत इजी था करने। अब चाहे आपको जाने में फिफ्टी सेकंड क्वेश्चन यानी बावनवा जो क्वेश्चन कराया था ना, उस तरीके से भी आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो, वैसे भी कर सकते हैं, और ये एक तरीका आपके सामने और भी कर दिया मैंने। क्लियर हुआ। अब आगे चलते हैं अपने पचपनवें क्वेश्चन पे। देखिए आधे क्वेश्चन खत्म हो गए बहुत जल्दी जल्दी। अब ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है, ऐसे ही आ रहे हैं आपके सामने। बोला गया है P and R complete a work in ten days doing together, B और आर है कोई काम जो है वो 10 दिन में खत्म कर देते हैं एक साथ अगर मिलके वो काम करें तो, एकता में शक्ति। अब if P work for 2.5 days, P जो है, पी जो है ढाई दिन काम करे, ठीक है, ढाई दिन काम करे, एंड आर फॉर 8.5, आर जो है वो 8.5 दिन काम करे, then the half of work will complete, तब जाके आधा काम कंप्लीट होता है। तब जाके ये जब ऐसे ऐसे हरकतें करेंगे ना, तब जाके कितना काम कंप्लीट होगा, आधा काम कंप्लीट होगा भैया, ठीक है, आधा काम कंप्लीट होता है। तब ये क्या पूछ रहा है, पी अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा। बड़ा आसान सा तरीका है, देखिए पी प्लस आर है, टोटल वर्क हम निकाल लेते हैं, इसको हम 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे और इसके सामने हम क्या लिख दें, 2.5 P plus 8.5 R, clear. अरे सर ये तो आधा ही काम कंप्लीट हुआ ना, अरे ये तो आधा ही काम कंप्लीट हुआ, ये पूरा काहे को लिख रहे हो, पूरा नहीं लिख रहे हैं बच्चा, पूरा नहीं लिख रहे हैं। तो एक काम करो ना, इसको आप आधा कर दो ना, ये टोटल वर्क हुआ ना, इसको आप आधा ही कर दो। आधा के लिए क्या करें, 2 से divide कर दो। क्लियर हुआ, आया समझ में मैंने क्या बोला, आधा ही काम कंप्लीट हुआ है तो उसको आधा ही कर दो। ओके, ये टोटल वर्क आ गया सामने, ये तो आ गया हुआ ना समझ मैंने क्या लिखा, ये टोटल वर्क निकाला, इनका किया हुआ जो काम है, इनकी की हुई हरकतें मैंने यहां लिखी हैं। क्लियर। अब ये जो आएगा यहां पर आएगा 5, तो यहां आएगा five P plus five R is equal to two point five P plus eight point five R. अब ये 5 यहां चला जाएगा, ठीक है, ये 5, अरे ये, ये वाला, ये वाला 5, कौन से वाला 5, ये, ये, ये वाला 5 यहाँ चला जाएगा और ये वाला ढाई जो है, ये वाला जो ढाई जो है ये यहाँ आ जाएगा, ठीक है। तो 5 में से ढाई गया तो अरे ऑब्वियसली सर ढाई ही होता है, और 8.5 में से 5 गया तो 3.5 होता है। ये पॉइंट पॉइंट हटाएंगे तो यानी पच्चीस बटे दस पी इज इक्वल टू पैंतीस बटे दस आर. ये 10 से 10 तो वैसे ही कैंसिल हो जाएगा, 5 पे कटेगा तो 5 पे कटेगा तो यहाँ क्या आएगा, पंजू पंजू पच्चीस, पाँच, पाँच सौ सत्ते पैंतीस, सात, तो फाइव पी सेवन आर, तो पी बाय आर आपके सामने क्या निकल रहा है, सेवन बाय फाइव। क्लियर हुआ आपके सामने। अब पूछ क्या रहा है, पूछ रहा है पी अकेले कितने दिन में काम खत्म कर देगा। पी का पूछा है भैया, पी उस काम को कितने दिन में निपटा देगा। पी की एफिशिएंसी कितनी, 7। पहले तो वर्क निकाल लेते हैं ना, टोटल, टोटल वर्क निकालना है तो देखिए टोटल वर्क आपके सामने पी की एफिशिएंसी आपको पता है कितनी, 7, आर की एफिशिएंसी आपको पता है 5, तो 5 प्लस 7 12, 12 गुना 10 120। सर 10 क्यों किया, अरे बच्चा ये आपके सामने है टाइम, अरे बच्चा ये क्या है आपके सामने एफिशिएंसी।
एफिशिएंसी। तो ये क्या निकल कर आएगा बच्चे, ये निकल कर आएगा आपके सामने टोटल, टोटल बोलो रे, टोटल वर्क, टोटल वर्क। तो अब आपके सामने निकल कर आया टोटल वर्क 120। किससे पूछा, किससे पूछा भाई, कौन खत्म कर देगा इसको? 7, यानी पी, पी कितने दिन में खत्म कर देगा भाई? यहाँ पर आपके सामने निकल कर आएगा, जिसको divide नहीं करना आता मैं आपके लिए divide कर देता हूँ, बच्चे हो ना आप, सात सात एक कम सात, यहाँ बचेगा आपके सामने पाँच, ऊपर से जीरो उतरेगी हो जाएगा पचास, सत्तर सत्तर उनचास, ये उनचास नीचे एक आ जाएगा तो सत्रह सही एक बटे सात, ये आपके सामने आंसर निकल कर आ गया। अरे बच्चे क्लियर हुआ? तो ये था आपके सामने पचपनवा क्वेश्चन। तो इस वीडियो के हमने, यानी कि इस वीडियो ऑब्वियसली पिछले भी यही बोल दिया, हमने खत्म कर लिए हैं पांच क्वेश्चन। मुबारक हो, आधी वीडियो खत्म कर चुके हैं आप, यानी आधा ही बाकी है आपके सामने। तो अब हम आते हैं छप्पनवें क्वेश्चन के ऊपर। वैसा ही है जैसे हमने पिछले किया है, इसमें कोई नई कहानी नहीं निकल कर आती है। बोला गया है two typist with different efficiency complete work together in six minute. यहाँ तक मैं आपको ट्रांसलेट करके बता देता हूँ कि दो टाइपिस्ट हैं, टिप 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 करने वाले, कि दो टाइपिस्ट हैं, उनकी एफिशिएंसी अलग अलग है, उनकी कार्य क्षमता जो है वो अलग अलग है किसी काम को करने की, ठीक है, डिफरेंस एफिशिएंसी है, लेकिन वो एक साथ काम करते हैं तो कितने दिन में खत्म कर देते हैं? छह मिनट में काम खत्म कर देते हैं, छह मिनट में काम खत्म कर देते हैं। तो देखिए मैं एक टाइपिस्ट मान लेता हूँ, एक ए है, दूसरा टाइपिस्ट मैं मान लेता हूँ बी है, दोनों मिलकर दोनों मिलकर किसी काम को कितनी देर में खत्म कर देते हैं भाई? छह मिनट में काम खत्म कर देते हैं, छह मिनट में काम खत्म कर देते हैं, बड़े तेज हैं। If first typist work alone for, इसमें से कोई भी फर्स्ट मान लो, जरूरी नहीं कि आप इस बी को ही फर्स्ट माने या ए को ही फर्स्ट, आपकी जो मर्जी इच्छा हो उसको फर्स्ट मान लो। मैं ए को फर्स्ट मान लेता हूं क्योंकि अल्फाबेटिकल पहले आता है। तो फर्स्ट यानी कि ए जो है अकेले ने चार मिनट काम किया, अकेले ने चार मिनट काम किया। आफ्टर that उसके बाद second typist work alone for six minute, फिर आया बी, बी ने second typist, second typist, second typist कितनी देर काम किया? वर्क अलोन, अकेले काम किया, कितनी देर? छह मिनट, छह मिनट काम किया, छह मिनट काम किया। Then the work remaining is, then the work remaining is one by five. तो शेष काम कितना बचाता है? एक बटे पांच बचाता है। शेष काम कितना बचाता है? यहां लिख रहा हूं मैं, शेष काम, शेष काम कितना बचाता है? एक बटे पांच बचाता है। तो काम कंप्लीट कितना कर दिया होगा उन्होंने भाई? एक बटे पांच बच जाता है तो काम कंप्लीट कर लिया उन्होंने चार बटे पांच। काम कितना कंप्लीट कर दिया उन्होंने? चार बटे पांच। बोला गया then find out the remaining work is of lower efficiency typist, कि जो बचा हुआ काम है यानी कि जो एक बटे पांच है जिसकी लोअर एफिशिएंसी निकल कर आए, जो कम कार्यशील इंसान है उसके द्वारा ये कितनी देर में खत्म किया जाएगा। I hope so मैंने आप लोगों को ट्रांसलेट अच्छे से कर दिया होगा, आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम इस क्वेश्चन को करते हैं। तो अब आते हैं ए प्लस बी, वही हमें करना है, इसको छह से मल्टीप्लाई करना है। सर छह से क्यों कर रहे हैं भाई? टोटल वर्क निकाल रहे हैं ना, टोटल वर्क निकाल रहे हैं ताकि हम इस इस वर्क के को इक्वल रख सकें।
तो यहाँ पर है चार गुना ए, भाई चार मिनट तक ए ने काम किया, फिर उसके बाद छह मिनट तक बी ने काम किया, यानी सेकंड टाइपिस्ट ने काम किया, तब जाके कितना काम कंप्लीट हुआ? अरे तब जाके सर चार बटे पांच ही तो कंप्लीट हुआ, यानी इस काम का चार बटे पांच कंप्लीट हुआ ना, इस काम का कितना कंप्लीट हुआ, चार बटे पांच कंप्लीट हुआ। ये हो गया आपके सामने, इस काम का चार बटे पांच कंप्लीट हुआ। क्लियर हुआ? अब यहाँ पर हमको क्या करना है, ये पांच यहाँ पर ले जाओ, चौबीस यहीं रख लो, छह चौका चौबीस होता है, छह चौका चौबीस होता है, ठीक है। चौबीस को ए और बी से मल्टीप्लाई करा दो, यहाँ पर आएगा चौबीस, चौबीस ए प्लस चौबीस बी, ये पांच यहाँ चला जाएगा, बीस ए प्लस तीस बी। क्लियर हुआ? अब जो जिससे घट रहा है उससे घटा देते हैं। ओके, तो ये बीस यहाँ ले आता हूँ, ए में से माइनस हो जाएगा तो चार ए बचेगा, ये चौबीस यहाँ ले जाता हूँ, तीस में से चौबीस माइनस हो जाएगा तो छः बी बचेगा, इसमें से जो कॉमन निकलता है वो निकाल लेते हैं, ठीक है। तो ए बाई बी आपके सामने निकल कर आया तीन बटे दो, तीन बटे दो। अब पूछा गया है भाई एक बटे पाँच कितनी देर में कंप्लीट कर देगा लोअर एफिशिएंसी वाला इंसान, लोअर एफिशिएंसी वाला है बी, उसकी एफिशिएंसी दो है हमारे सामने। पहले तो टोटल वर्क निकालो, टोटल वर्क यानी ये जो आपके सामने दिया है ना, ए की एफिशिएंसी तीन है प्लस बी की एफिशिएंसी दो है, यानी पाँच, पाँच गुना छः कितना बन गया तीस। तीस का हमें चाहिए सिर्फ एक बटे पाँच, एक बटे पाँच क्यों चाहिए, क्योंकि उसने पूछा है ना शेष काम कितनी देर में खत्म कर देगा, तो शेष काम तो एक बटे पाँच ही बचा ना, तो इसने इसको काटा तो पाँच का यहाँ पर छः ही बचा आपके सामने। छः काम, छः काम किसके द्वारा करवाना है हमने, इस बी के द्वारा। बी की एफिशिएंसी कितनी, दो, तो छः बटे दो यानी आपके सामने निकल कर आएगा थ्री मिनट, यानी तीन मिनट में वो काम कर देगा बी जो शेष काम बचा हुआ है। I hope so ये भी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। मैं अच्छे समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, कोई भी कसर रह जाती है तो भाई कमेंट सेक्शन ओपन है, अपने विचार वहाँ पे रखिए, आप बताइए कि सर यहाँ मुझे ये चीज़ समझ नहीं आई, इसको आप कैसे करेंगे। अगली वीडियो में डेफिनेटली मैं आप लोगों का जो क्वेश्चन है जो रह गया होगा वो डाउट अगली वीडियो में आप लोगों को क्लियर कर दूंगा। वैसे अभी लाइव तो हम नहीं मिल रहे हैं, कोई सोचे कि लाइव ही चीज़ चल रही है, आप लोगों के कमेंट आए और उसको साथ ही साथ समझाऊं, ऐसा नहीं हो रहा है, ये थोड़ा सा ड्रॉबैक भी हम समझ सकते हैं। अब आते हैं फिफ्टी सेवन्थ क्वेश्चन पे। अब बड़ा ही इस क्वेश्चन को पढ़ने से ही ये क्वेश्चन सोल्व हो जाता है। Efficiency of B is double of A, efficiency of B यहां तक ही जाते हैं, ये इतना ही। एफिशिएंसी ऑफ बी यानी जो कार्य क्षमता है बी की वो दो गुनी है ए की, तो ए की अगर एक कार्य क्षमता है तो बी की कितनी कार्य क्षमता हो गई, दो हो गई। ओके, And A alone can do a work in 15 days. A जो है किसी काम को अकेला 15 दिन में कर देता है, तो बी कितने दिन में कर देगा? ऑब्वियसली उसके आधे दिन में कर देगा, 7.5 दिन में कर देगा। A start this work and after some day, after some days B join him. A ने काम किया भाई, ए ने काम करना शुरू किया, ए ने काम करना शुरू किया, ठीक है। उसके कुछ दिन बाद यहाँ पर ए ने काम शुरू करा, यहाँ पर कहीं बी आ गया इसके साथ काम करने, ठीक है। फिर इन्होंने काम आगे चालू रखा, फिर इन्होंने काम चालू रखा। अब पूछा गया भाई, बताया गया कि काम जो है फिर 11 दिन में कंप्लीट हो जाता है। B join him and they do this work complete in 11 days. तो उस काम को वो 11 दिन में खत्म कर देते हैं, तो यहाँ पर 11 दिन हो जाते हैं। Then find how many days they work together. तो बताइए उन्होंने दोनों ने एक साथ मिलकर कितने दिन तक काम किया, एक साथ मिलकर कितने दिन तक काम किया, ये आपसे पूछा गया। समझिए, ए तो चला यहाँ पर, ए तो चला चला, ठीक है, फिर यहाँ पर बी भी इसके साथ आ जाता है, तो यहाँ से ए प्लस बी चल पड़ते हैं, ठीक है। ए तो चला चला, फिर यहाँ पर बी आ जाता है इसके साथ, तो यहाँ ए प्लस बी चल पड़ते हैं और 11 दिन में काम खत्म हो जाता है। इस क्वेश्चन को समझिए एक आप जरा, देखिए ए तो जो है वो शुरू से लेकर आखिर तक तो रहा ना, ए तो है शुरू से लेकर आखिर तक तो रहा, बी ने यहां ज्वाइन किया, बी ने यहां ज्वाइन किया, हमें नहीं पता कि कब, मतलब कि कितने दिन तक उन्होंने काम किया, लेकिन इससे आप ये चीज तो क्लियर कर पा रहे हैं कि ए तो शुरू से लेकर आखिर तक रहा और ए की एफिशिएंसी कितनी है, 1 है, तो 11 दिन तक उसने काम किया, 11 दिन तक काम किया गुना ए की एफिशिएंसी थे, तो 11 काम तो ए ने कर दिया ना। भाई टोटल काम कितना, टोटल काम बड़ा आसान है, ए की एफिशिएंसी को 15 से मल्टीप्लाई कर दो तो 15 वर्क निकल कर आ जाएगा, 15 यूनिट ऑफ वर्क निकल कर आ जाएगा, 15 यूनिट ऑफ वर्क निकल कर आपके सामने आ गया, ठीक है, ये टोटल वर्क है। इसमें से ए ने 11 काम कर दिया, 11 काम कर दिया, 11 कैसे कर दिया, क्योंकि ए जो है शुरू से लेकर आखिर तक लगा रहा, ए तो कहीं नहीं हटा ना, ए ने बाद में ज्वाइन नहीं किया, अरे वो तो शुरू से लगा था, 11 दिन तक काम खत्म करा, 11 दिन में काम खत्म होता तो ए शुरू से लेकर आखिर तक लगा रहा, यानी ए का 11 दिन का तो काम है ना, तो 15 माइनस का 11, तो यहां पर क्या आया आपके सामने, 4। ये जो 4 काम है, ये जो आपके सामने 4 बचा हुआ काम है, ये किसने किया, ये कहीं ना कहीं बी आया ना उसके साथ, यहां बी ज्वाइन हुआ होगा, उस बी ने ये 4 काम किया, तो ये 4 काम बी ने कितने दिन में किया भाई, दो, दो की एफिशिएंसी है, 2 दिन में किया, 2 डेज। तो यानी उन दोनों ने मिलकर कितने दिन तक एक साथ काम किया होगा भाई, 2 दिन तक काम किया होगा। कैसे कह सकते हैं सर, देखिए ये 11 काम तो ये 11 काम तो, तो ए कर रहा है, ये 11 काम तो ए कर रहा है, ठीक है, 11 काम तो ए कर रहा है, ठीक है। अब कहीं ना कहीं जो 11 काम है, जो बच गया 4 काम, वो बी करेगा और इसी इस 11 दिन के बीच बीच में कहीं ना कहीं करेगा। तो यहाँ पर वो जो है वो 4 काम कर देगा, इसको 4 काम कर देगा। और यहाँ साथ में साथ ए भी तो चल रहा है उसके, ए भी तो चल रहा है, यानी उन दोनों ने मिलकर 2 दिन तक तो साथ काम किया ना। एक दिन में बी 2 काम करता है तो 2 दिन में 4 काम कर देगा। तो इससे यह पता चलता है बी और ए ने दोनों एक साथ जो काम है वो 2 दिन तक किया, 2 दिन तक किया। कैसे किया भाई? 4 काम बच गया था, वो बी ने करना था। बी 4 दिन को कितने, 4 काम को कितने दिन में करता? 2 दिन तक करता। क्लियर हुआ? और उसी 11 दिन के बीच में वो 2 दिन उसके साथ ऐड हो गया यहाँ पर। क्लियर? तो ये हो गया आपके सामने फिफ्टी सेवेंथ क्वेश्चन। अगर समझ नहीं आया ना इस क्वेश्चन को दोबारा समझना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको वीडियो को पीछे रिवाइंड करना और इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करना। ओके, अब आ जाते हैं हम 58 और 59 क्वेश्चन दोनों सेम हैं। आप अगर वीडियो उसमें आपके नोट्स में देखेंगे तो पुराने और नए वाले नोट्स में आप देखेंगे तो आपको ये क्वेश्चन सेम ही मिल जाएगा। अब यहाँ पर आते हैं, बोला गया है A alone would take 27 hour more to complete a work than A and B work together. B take 3 hours more to complete a work alone than A and B work together. In how many days A alone can do it? A अकेला किसी काम को करने में A और B से 27 घंटे ज्यादा लेता है। B अकेला उसी काम को करने में A और B से 3 घंटे ज्यादा लेता है। तो A अकेला उस काम को कितने घंटे में करेगा? तो ऐसा समझिए, A इसकी एक ट्रिक भी है, वो भी हम करेंगे। A प्लस B किसी काम को एक्स आवर्स में करते हैं। क्लियर? A उस काम को A और B से कितना ज्यादा टाइम लेता है? 27 घंटे। तो 27 घंटे। क्लियर? सॉरी, 27 घंटे। B उस काम को कितनी देर में करता है? X plus three hours, X plus three hours. Okay, ये 27 है, कहीं 21 तो ना लगे। ओके, अब यह हो गया आपके सामने जो इस क्वेश्चन को दिया गया है वो सारी डिटेल मैंने आपके सामने लिख दी है। अब इसको करने का तरीका देखते हैं। देखिए, A प्लस बी, यहाँ A है, यहाँ B है। अब A प्लस बी जो है वो ले रहा है एक्स आवर्स, A कितना ले रहा है? X plus twenty seven hours. B कितना ले रहा है? X plus three hours. अब इनकी हम मैं निकाल लेता हूँ एफिशिएंसी, यानी इनका एक बार मैं एलसीएम ले लेता हूँ। एलसीएम लूंगा तो ये सेम टू सेम ऐसे ही लिखी जाएंगी। देखिए, यानी ये x निकल कर आएगा, यहाँ से x प्लस ट्वेंटी सेवन निकल कर आएगा, यहाँ से x प्लस थ्री निकल कर आएगा। ओके, तो यहाँ इसकी जो एफिशिएंसी निकल कर आएगी a प्लस बी की, a प्लस बी की जो एफिशिएंसी निकल कर आएगी, x से x कट जाएगा, तो यहाँ बचेगा x प्लस ट्वेंटी सेवन x plus three, ठीक है, यहाँ कितना x ट्वेंटी सेवन से ट्वेंटी सेवन कटेगा तो x x plus थ्री, यहाँ x प्लस थ्री से x प्लस थ्री कट जाएगा तो यहाँ बचेगा x x plus twenty seven. Clear. अब जो इस क्वेश्चन में दिया गया ना उसी से हमें चलना है, ट्वेंटी सेवन है यहाँ पे, ठीक है। तो टोटल वर्क कितना है हमारे सामने, ये टोटल वर्क है ना, ये टोटल वर्क है आपके सामने, टोटल वर्क है, टोटल वर्क है, ओके। तो टोटल वर्क हम लिख लेते हैं ऊपर, तो टोटल वर्क है आपके सामने x, x plus twenty seven, x plus three, clear. और इसके नीचे हम लिख लेते हैं ए प्लस बी की एफिशिएंसी, ए प्लस बी की एफिशिएंसी हम लिख देते हैं यहाँ पर, ठीक है। इनको अलग अलग से लिखते हैं, तो x, x plus three plus x, x plus twenty seven. अब देखिए टोटल वर्क डिवाइड बाय में टोटल एफिशिएंसी, टाइम कितना लगेगा, x लगेगा। क्यों लगेगा भाई, बोला ना ए और बी जो काम करते हैं एक्स आवर्स में, एक्स आर में कोई काम कंप्लीट करते हैं, तो ए प्लस बी तो लिखा ना, तो यहां पर मैंने क्या लिखी, देखिए ये जो है एफिशिएंसी, ये ए की एफिशिएंसी लिख दी मैंने, ये यहां पर मैंने क्या लिख दिया, ये मैंने बी की एफिशिएंसी लिख दी, ठीक है, प्लस करके लिख दिया ना मैंने, ए प्लस बी की एफिशिएंसी मैंने यहाँ लिख दी, और ये टोटल वर्क मैंने आपके सामने यहाँ लिख दिया, ये टोटल वर्क मैंने यहाँ आपके सामने यहाँ लिख दिया। टोटल वर्क डिवाइड बाय में टोटल एफिशिएंसी कितना निकल कर आया था, एक्स। एक्स क्यों लिखा भाई, बोला तो गया ना ऊपर भाई, ए अकेला उस काम को उतनी देर में करता है जितना ए और बी मिलकर करते हैं, ए अकेला उस काम को 27 घंटे में ज्यादा करता है जितना ए और बी उस काम को समय लेते हैं। हमने मान लिया था ए और बी किसी काम को करने में एक्स आवर्स लेते हैं, तो वही लिखा ना, एक्स आर ले लिया उसने, टोटल एफिशिएंसी मैंने नीचे लिख दी, ऊपर टोटल वर्क लिख दिया, is equal to X R लिख दिया। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, देखिए अब यहाँ पर हमें क्या करना है, ये देखिए ये एक्स इधर भी है और ये एक्स इधर भी है, इस एक्स को बाहर निकाल लो, इस एक्स को बाहर निकालेंगे तो ये एक्स मिलके बाहर, ये दोनों बाहर निकलेंगे तो ये इससे कट हो जाएगा। इसको समझा देता हूँ, तो x, x plus twenty seven, twenty seven, x plus three, अब यहां पर x मैंने बाहर निकाल लिया, अंदर क्या बचा, x प्लस थ्री, ठीक है, x plus three plus x plus twenty seven, यहाँ पे ट्वेंटी सेवन है, ठीक है, ये ट्वेंटी सेवन ये बचा हमारे सामने, क्योंकि x इन दोनों में था, कॉमन निकाल लिया, इज इक्वल टू एक्स। तो इस x से, इस x से ये x कट गया, ओके। अब ये जो ब्रैकेट है इसको खोलूंगा तो प्लस का है, देखो x plus three plus x plus twenty seven, ये कितना आएगा, x plus x two x, three plus twenty seven thirty, ये बनेगा हमारे सामने, ओके। अब इसको मल्टीप्लाई करवा लेते हैं, ये नीचे वाले तो सोल्व कर लेना, अब इसको मल्टीप्लाई करवा लेते हैं, x की मल्टीप्लाई x से, x की मल्टीप्लाई थ्री से, तो यहां लिख रहा हूं मैं एक तो आएगा एक्स स्क्वायर, एक आएगा थ्री एक्स, फिर इस ट्वेंटी सेवन की मल्टीप्लाई एक्स से plus twenty seven x plus इस ट्वेंटी सेवन की मल्टीप्लाई थ्री से एट्टी वन divide बाय क्या था हमारे सामने, नीचे क्या था टू एक्स प्लस में थर्टी इज इक्वल टू कितना था, एक्स था। अब इसको हम इसको हम यहाँ ले आते हैं, इसको हम यहाँ ले आते हैं, तो इसको जब हम यहाँ लेकर आएंगे इस एक्स की मल्टीप्लाई इस टू एक्स से होगी, इस एक्स की मल्टीप्लाई इस टू एक्स से होगी। अरे जगह नहीं बच रही मेरे पास, चलो यहाँ लिख लेते हैं, एक मिनट मैं रफ कर रहा हूँ, ये I hope so आप लोगों ने ये लिख लिया होगा, ये थोड़ा सा मुझे रफ करने की ज़रूरत है, ठीक है, ये मैं लिख लेता हूँ यहाँ पर, मुझे यहाँ ज़रूरत है। तो अब मैं यहाँ लिख रहा हूँ इस चीज़ को, तो देखिए x square plus three x plus twenty seven x plus eighty one is equal to two x square plus thirty x. Clear हुआ? अब ये three x plus twenty seven x कितना बनता है, थर्टी एक्स, तो लिख लेते हैं यहाँ पर x square plus thirty x plus plus eighty one is equal to two x square plus thirty x, ठीक है, थर्टी एक्स हो गया। अब जरा गौर फरमाइएगा, गौर क्या फरमाना है, ये थर्टी एक्स यहाँ है और ये थर्टी एक्स यहाँ है, तो ये जब यहाँ जाएगा जीरो हो जाएगा, तो ये कट कर दो, इस एक्स स्क्वायर को यहाँ लेकर आ जाओ, इस टू एक्स में से माइनस हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर में से, तो eighty one is equal to two x square minus का एक्स स्क्वायर, तो ये क्या बचेगा eighty one is equal to x square. ये स्क्वायर हटाओ, इसका स्क्वायर रूट कर दो, तो एट्टी वन का स्क्वायर रूट करके देंगे तो एक्स की वैल्यू निकल कर आएगी, एक्स की वैल्यू कितनी निकल कर आएगी, नौ निकल कर आएगी। तो अब देख लो ये है नौ आपके सामने, नौ प्लस सत्ताईस ये हो गया छत्तीस, नौ प्लस तीन ये हो गया आपके सामने बारह। क्लियर हुआ? ये हो गया आपके सामने क्वेश्चन। सर इतना करना पड़ेगा क्या? क्या सर इतने क्वेश्चन हमें करने, इतने लंबी लेंथ ही हमें करना पड़ेगा एग्जाम में? बिल्कुल नहीं। इस तरीके का क्वेश्चन आए, किस तरीके का सर, जिसमें ए और बी से कंपेयर करके ए और बी की अलग अलग वैल्यू दी गई हो कि भाई इतना ज़्यादा घंटा ए प्लस बी से लेता है, बी उससे इतने ज़्यादा घंटे लेता है। तो इस तरीके को करने का, इस तरीके के क्वेश्चन जो है उनको करने का एक ही तरीका है जल्दी से। तो देखिए ए प्लस बी से ए की जो ज़्यादा टाइम बोला गया, कितना बोला गया, सत्ताईस बोला गया, बी का कितना बोला गया, तीन बोला गया। तो सिंपल सा करना है अपने को, इनका स्क्वायर रूट ही कर देना, ट्वेंटी सेवन इंटू में थ्री, जो चीज़ ज़्यादा बोली गई है उनको आपस में मल्टीप्लाई करके उनका स्क्वायर रूट ही कर दो। क्या किया, अरे यहाँ पर आप देखोगे ना तो वही तो हुआ, सत्ताईस तिया इक्यासी, वही तो है हमारे सामने, और क्या बचा हुआ है यहाँ, तो सत्ताईस तिया इक्यासी, इक्यासी का स्क्वायर रूट करके आप नौ ही निकल कर आएगा, वही चीज वैल्यू निकल कर आएगी, तो हमें वही करना है। एक और क्वेश्चन कराता हूं आप लोगों को, सेम वैसा ही क्वेश्चन है। देखिए A and B alone complete work in twelve days and three days more respectively. A and B alone कहते हैं ए और बी अकेले काम करते हैं और कंप्लीट कर देते हैं बारह दिन और तीन दिन ज्यादा में, तीन दिन ज्यादा में किससे? ए और बी से, ए और बी से। Then in how many days A alone work, A alone does the work. देखो ए और बी, ए और बी को पकड़ लो एक्स, ठीक है, इन्होंने एक्स में किया, ए ने कितने दिन में किया? एक्स प्लस बारह, बी ने कितने दिन में किया? एक्स प्लस तीन में। अरे वही तो बात होगी, एक्स से कित, ये भाई कितना चला गया? बारह चला गया, कितना चला गया? तीन चला गया। वही सिंपल है, इनका रूट कर दो, इनका रूट स्क्वायर रूट कर दो, बारह गुना इनको आपस में मल्टीप्लाई करके छत्तीस, छत्तीस यानी कि इसका स्क्वायर रूट करेंगे यानी छह निकल कर आएगा। एक्स की वैल्यू सीधा सीधा छह निकल कर आएगी आपके सामने। अब ए का पूछा है छह प्लस बारह अट्ठारह, बी का पूछता छह प्लस तीन यानी नौ। अरे आपके सामने सीधा क्वेश्चन हो रहा है। अब बताइए, एक ये क्वेश्चन था, एक ये क्वेश्चन था, उसके अंदर ये सब कुछ भर गया, ये आपको ये एक्स की वैल्यू सब कुछ निकालना पड़ गया, एलसीएम निकालना पड़ गया, फिर इनको एक्स से एक्स कटना कट, कट करना पड़ गया, आपस में मल्टीप्लाई करनी पड़ गई। एक ये था, इसमें आपको करना क्या था, वही सेम तरीका। देखिए एग्जामिनर जो होता है ना, आपको इतने लेंथ कभी देगा नहीं ऑब्वियसली, वो आपका दिमाग ही चेक तो कर रहा है वहां पे एग्जाम में, वहां से आपको कोई क्वेश्चन थोड़ा ना लिखवाने हैं, उसको कोई स्टेप के नंबर थोड़ा ना देगा, वो तो ये देगा कि आपके पास दिमाग कितना तेज है, आप किसी क्वेश्चन को सोल्व कितनी जल्दी कर पाएंगे। तो इस तरीके से आप करिए ना उस चीज़ को। I hope so ये जो क्वेश्चन थे 51 से लेके 60 आप लोगों को समझ में आ गए होंगे अच्छे से, आप लोगों को अच्छे से ये समझ में आ गया होगा कि क्वेश्चन करे किए कैसे गए हैं Class Notes के अंदर और आपको क्या अप्रोच अपनानी है। आगे वाली वीडियो में भी हम ऐसे ही क्वेश्चन करेंगे, आपको अच्छे से अच्छे समझाने की कोशिश करूंगा। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी, आपको पसंद भी आई होगी। तो समझ में आई है तो मुझे कैसे समझा सकते हैं, ऑब्वियसली हर बार लाइक के लिए भीख मांगने लग जाता हूँ। लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, वीडियो को शेयर करके, ये सब करेंगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा, मोटिवेशन मुझे भी मिलेगी, ताकि आप लोगों के लिए मैं अच्छी से अच्छी वीडियो बना पाऊँ, आप लोगों को अच्छे से समझा पाऊँ। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thank you for watching this.